हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? मैं आप लोग को business statistics पढ़ा रही थी या फिर स्टैटिक एनालिसिस जिसे कहें, दोनों का ही सिलेबस सेम ही है। तो उसके न्यूमेरिकल क्वेश्चंस आपके चल रहे थे, जिसमें आप लोग का चैप्टर विषमता गुणांक चल रहा था, measures of skewness and its coefficient, जिसमें पहले मैंने आप लोगों को कार्ल पियर्सन का विषमता गुणांक पढ़ाया था कि किस तरह से उसे हम अलग अलग सीरीज में निकालते हैं। उसके बाद हमने बाउली विषमता गुणांक शुरू किया था, जिसमें मैंने आप लोग को बताया था कि इंडिविजुअल सीरीज में हम बाउली विषमता गुणांक कैसे निकालते हैं। आज की वीडियो में हम पढ़ेंगे कि जब डिस्क्रीट सीरीज दे रखी होती है तो वहाँ पर हम बाउली विषमता गुणांक से किस तरह से विषमता का गुणांक निकालते हैं। इससे पहले जो थर्टीन क्वेश्चन है वो मैंने आप लोग को सॉल्व करवाया था। आज की वीडियो में फोर्टीन क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे कि किस तरह से इसको निकाला जाता है। क्वेश्चन है, निम्न आंकड़ों से बाउले का विषमता गुणांक ज्ञात करें। Find Bowley's coefficient of skewness from the following data. Measurement दे रखी है और फ्रिक्वेंसी दे रखी है। मेजरमेंट एक्स हो जाएगा, फ्रिक्वेंसी एफ हो जाएगी, आपको पता ही है। मेजरमेंट में दे रखा है ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen और फिफ्टीन, और जो फ्रिक्वेंसी उसकी है two, four, ten, eight, five, one. तो इस तरह से कुछ क्वेश्चन आपका दे रखा है। इससे हमें पहले टेबल बनानी है, उसके बाद अपना जो क्यू वन, क्यू टू और क्यू थ्री निकालते हैं, उसके बाद तीनों को निकालने के बाद हम विषमता गुणांक का फॉर्मूला रखेंगे और उसे सॉल्व करेंगे। तो आइए देखते हैं, टेबल बनाते हैं और इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले जल्दी से आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, नोटिफिकेशन बेल को भी दबाना है, जिससे कि जो भी वीडियो मैं डालूंगी आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाएगा। और आपको वीडियो तो अच्छी लगेगी ही, इसलिए वीडियो को लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। और किसी तरह का कोई क्वेश्चन हो, कुछ नहीं समझ में आ रहा हो तो वो कमेंट भी कर दीजिएगा, तो नेक्स्ट वीडियो में मैं उसे क्लियर कर दूँगी, जो भी आपकी क्वेरीज होंगी या जो भी कन्फ्यूज़न होगी। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम इसकी टेबल बनाएंगे। टेबल में आपके तीन कॉलम रहेंगे, एक हो जाएगा एक्स का, दूसरा फ्रीक्वेंसी का आएगा और तीसरा हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको क्वार्टाइल निकालना होगा तो हो जाएगा संचय आवृत्ति का, यानी कि क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी का। एक्स लिख लीजिए, एफ लिख लीजिए और सी एफ जो कि क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी हो जाएगा। उसके बाद अब हम नोट कर लेंगे जो भी हमारा क्वेश्चन होगा उसमें जो मेजरमेंट दे रखी थी वो एक्स हो जाएगी आपकी, टेन है, इलेवन है, जो भी आपके क्वेश्चन में जो भी क्वेश्चन आप सॉल्व कर रहे हैं, ज़रूरी नहीं यही हो, कोई दूसरा क्वेश्चन भी हो सकता है, तो उसको आप एक्स लिख लीजिएगा, जितनी भी आपकी दे रखी होंगी डिजिट्स या नंबर्स। उसके बाद हम उसके सामने उसकी फ्रिक्वेंसी लिख लेंगे जो कि क्वेश्चन में हमारे दे रखी होगी। और हाँ, नीचे एक कॉलम आप लोग जो है उसका बना लीजिएगा जिसमें टोटल लिखा जाएगा, फ्रिक्वेंसी का टोटल आएगा और साथ ही जो सी एफ का लास्ट में आता है वही फ्रिक्वेंसी का आपका टोटल हो ही जाता है, आपको पता ही होगा। अब फ्रिक्वेंसी जब लिखेंगे तो वहाँ पर पहली कौन सी थी, दो थी, दूसरी हो जाएगी फोर, उसके बाद दे रखा है टेन। ध्यान रखिएगा जो सामने दे रखी हो मेजरमेंट जो था उसी की जो फ्रिक्वेंसी वही लिखनी है, नहीं तो किसी तरह का कन्फ्यूज़न हो जाएगा। उसके बाद आ जाएगा एट आ जाएगा। फिर हम लिखेंगे जो फोर्टीन के सामने थी कितनी थी, फाइव थी। उसके बाद फिफ्टीन के सामने हो जाएगी वन। उसके बाद हम निकालेंगे क्यूमुलेटिव फ्रिक्वेंसी, जो पहली वाली होती है एज it is लिख ली जाती है। उसके बाद हम टू प्लस फोर हो जाएगा सिक्स। जो बाद वाली फ्रिक्वेंसी होती है वो ऐड होती चली जाएगी। फिर सिक्सटीन आ गया, सिक्सटीन में एट ऐड कर दीजिए, कितना हो जाएगा ट्वेंटी फोर हो जाएगा। ट्वेंटी फोर में फाइव ऐड हो जाएगा, कितना आ जाएगा ट्वेंटी नाइन। ट्वेंटी नाइन में वन ऐड हो जाएगा, कितना हो जाएगा थर्टी।
पहले ही बताया था जो लास्ट में सी एफ में आता है वही फ्रिक्वेंसी का टोटल भी होता है, तो यहाँ पर आप क्रॉस चेक भी कर सकते हैं इससे कि जो भी आपका जो सी एफ में लास्ट में आया है और जो फ्रिक्वेंसी का टोटल है अगर इक्वल आ रहा है तो आपने सी एफ सही बनाई है। उसके बाद अब हम क्या निकालते हैं, क्यू वन निकालेंगे। सबसे पहले क्वार्टाइल जो फर्स्ट आपका प्रथम चतुर्थक होता है उसको निकालेंगे, तो उसका फार्मूला क्या हो जाएगा, क्योंकि डिस्क्रीट सीरीज में तो फार्मूला हो जाएगा हमारा N plus one upon four आ जाएगा। सिंपल सा फार्मूला रहेगा। एन कितना है, जो थर्टी है वही हो जाएगा एन हमारा। पूरा फार्मूला जो लिखा जाता है जिस तरह से एग्जैक्टली वैसे ही लिखिएगा। उसके बाद जब उसके आगे में देखना है कि एन कितना है, एन हो जाएगा थर्टी प्लस वन हो जाएगा, अपॉन में क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा। साथ में क्या हो जाएगा, जो हम आगे उसके लिखते हैं कि वहाँ पर इसका मतलब ये होता है कि एग्जैक्टली जो आपका निकल के आएगा वो आंसर नहीं होता, वो वाला पद आपका आंसर होगा। आगे आप देखेंगे क्या बता रहे हैं हम, वो किस तरह से सॉल्व करना है। तो थर्टी प्लस वन कितना हो जाएगा, थर्टी वन आ जाएगा, अपॉन में आपका वही फोर हो जाएगा। इसको सॉल्व जब करिएगा और तो आ जाएगा सेवन पॉइंट सेवन फाइव। जब थर्टी वन अपॉन फोर करेंगे तो आ जाएगा सेवन पॉइंट सेवन फाइव और ये सात पॉइंट पचहत्तरवां पद हो जाएगा। अब हमें ये देखना है जो हमने टेबल बनाई थी कि सात पॉइंट सात पचहत्तरवां पद जो है वो किस कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी में आ रहा है, तो वो आएगा सिक्सटीन में, तो उसके सामने की जो ट्वेल्व है हमारी वो हो जाएगा क्यू वन। उसके बाद हमें निकालना होगा जो सेकंड क्वार्टाइल होगा क्यू टू। आप मीडियन भी निकाल सकते हैं, यहाँ पर मैंने क्वार्टाइल से बताया है, तो इसका फार्मूला नोट कर लीजिए। टू एन प्लस वन हो जाएगा, अपॉन में फोर आ जाएगा। वही जो इससे पहले फार्मूला था वही एन प्लस वन रहता है। आप सेकंड क्वार्टाइल निकालेंगे तो आगे सेकंड लग जाता है और ब्रैकेट में हो जाता है N plus one. Third quartile निकालिएगा तो थ्री हो जाएगा उसके आगे। फार्मूला नोट कर लेने के बाद अब हमारा क्या था, टू आपको वैसे ही एज इट इज़ लिख लीजिए और एन थर्टी था तो थर्टी हो जाएगा, प्लस में वन आ जाएगा, उसके बाद अपॉन में फोर आ जाएगा। सेम वैसे ही है, बस थोड़ा सा अगर आपको ध्यान देना है, थोड़ा सा प्रैक्टिस करिएगा तो अच्छे से आपको लर्न हो जाएगा। फिर हम इसे आगे सॉल्व करेंगे। सॉल्व करेंगे जब तो पहले क्या होगा, थर्टी प्लस वन ये ऐड होगा यानी कि थर्टी वन होगा। उसके बाद उसको हम टू से मल्टीप्लाई करेंगे, तो जब पहले थर्टी प्लस वन करिएगा तो हो जाएगा थर्टी वन, इंटू टू करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा सिक्सटी टू हो जाएगा। तो पहले हम क्या लिखेंगे यहाँ पर सिक्सटी टू अपॉन फोर हो जाएगा। आप एक अलग से लिख भी सकते हैं, इसे आपस में मल्टीप्लाई करके दिखा भी सकते हैं या डायरेक्ट भी आप इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम क्या लिखेंगे सिक्सटी टू अपॉन फोर। ऐसे क्वार्टाइल वगैरह कैसे निकालते हैं या मीन mode median में भी किसी तरह की आपको कन्फ्यूज़न है तो उस पर मैंने अलग से वीडियोस बनाई हुई हैं काफ़ी डिटेल में, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाके उसे भी चेक कर सकते हैं। उसके बाद हम इसे डिवाइड करेंगे तो कितना आ जाएगा पंद्रह पॉइंट पाँच, फिफ्टीन पॉइंट फाइव आ जाएगा। अब हमें जाके देखना है कि अपनी जो टेबल हमने बनाई थी तो जो पंद्रह पॉइंट पाँच है ये किस में आ रहा है, किस कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी में आ रहा है, ध्यान दीजिएगा। तो ये आ जाएगा हमारा जो सिक्सटीन थी उसी सी एफ में आ जाएगा, तो उसके सामने जो एक्स है वो ट्वेल्व हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी में आपको देखना है कि कहाँ पर आ रहा है, उसके जस्ट सामने की जो एक्स होगी वो आपका आंसर होगी, ना कि फ्रिक्वेंसी में देखना है आपको, एक्स में देखना है। उसके बाद हम क्यू थ्री निकालेंगे। क्यू थ्री निकालने के लिए पहले बताया था थ्री आपका हो जाएगा और N plus one upon four आ जाएगा। सेकेंड क्वार्टाइल निकालिए तो टू लिख दीजिए, थर्ड क्वार्टाइल निकालेंगे तो थ्री लिख देंगे। उसके बाद इसके आगे सेम वैसे ही आपका रहेगा जो पहले था, थर्टी प्लस वन था तो वही थर्टी वन हो जाएगा। और इधर आपका जो थ्री से मल्टीप्लाई कर देंगे उसे हम, तो पहले आप उसको लिखेंगे थर्टी प्लस वन और इंटू थ्री हो जाएगा उधर, उसके बाद अपॉन फोर आ जाएगा। उसके बाद इसके आगे सॉल्व करेंगे जब हम, तो पहले आप उसको ऐड करिए thirty plus one thirty one, उसके बाद मल्टीप्लाई बाय थ्री करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारा नाइन्टी थ्री, उसके बाद अपॉन में आ जाएगा फोर, लिख लीजिए। उसके बाद इसमें हम आगे डिवाइड करेंगे दोनों को, तो नाइन्टी थ्री अपॉन फोर करिएगा तो डिवाइड करने पर कितना आ जाएगा, डिवाइड करने पे आएगा ट्वेंटी थ्री पॉइंट टू फाइव वां पद, यानी कि तेईस दशमलव पच्चीसवां पद। तो अब हम अपनी सारणी में देखेंगे जो टेबल हमने बनाई थी कि जो तेईस दशमलव पच्चीस है वो किस कम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी में आ रहा है, किस सी एफ में आ रहा है। तो उसको देखने के लिए हम टेबल की तरफ चलते हैं। जो ट्वेंटी फोर है उसमें आ रहा है, उसके सामने की क्या हो जाएगी, एक्स हो जाएगा थर्टीन, थर्टीन ही हो जाएगा हमारा क्वार्टाइल, थर्ड क्वार्टाइल क्यू थ्री। अब हमें पता चल गया क्यू वन, क्यू टू और क्यू थ्री। अब हमें क्या निकालना है, अब हमें निकालना है विषमता गुणांक। तो विषमता गुणांक निकालने के लिए सबसे पहले हम इनका फॉर्मूला रखेंगे। फार्मूला नोट करेंगे सबसे पहले, तो उसमें जे क्यू, जो जे क्यू इसका सिंबल हो जाएगा, इज इक्वल टू आ जाएगा, क्यू थ्री लिखेंगे क्वार्टाइल थर्ड वाला, उसके बाद प्लस का साइन लगाएंगे, फिर आ जाएगा क्यू वन, जो क्यू वन हमने निकाला था, फिर माइनस टू क्यू टू। इससे पहले जो क्वेश्चन मैंने सॉल्व किया था तो वहाँ पर मैंने आप लोग को दूसरे फार्मूले से बताया था, तो उसको भी मैं यहाँ पर समझाऊंगी आप लोग को कि दोनों ही फार्मूले से आंसर कैसे आपका सेम आएगा। अपॉन में Q three minus Q one, Q three कितना आया था हमारा थर्टीन लिख लेंगे यहाँ पर, जो क्यू थ्री था प्लस में क्यू वन कितना था ट्वेल्व था, माइनस आपका टू इंटू क्या हो जाएगा क्यू टू भी हमारा ट्वेल्व ही निकला था, अपॉन में Q three thirteen minus Q one twelve आ जाएगा। अब इसे सॉल्व करेंगे, पहले थर्टीन प्लस ट्वेल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, उसके बाद माइनस करेंगे टू इंटू ट्वेल्व हो जाएगा ट्वेंटी फोर, उसके बाद अपॉन में थर्टीन में से ट्वेल्व लेस करेगा तो वन आ जाएगा, ट्वेंटी फाइव में से ट्वेंटी फोर आएगा वन, अपॉन में भी वन, डिवाइड कर दीजिएगा तो कितना आ जाएगा वन, तो वन ही हमारा क्या हो जाएगा आंसर। अब नेक्स्ट मेथड से इसे हम आगे देखते हैं कि इसे कैसे सॉल्व करेंगे। जो मैंने पहले आपको बताया था कि प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको जिस मेथड से समझाया था, तो जे क्यू वही आपका सिंबल हो जाएगा, फॉर्मूला रखेंगे Q three minus Q one हो जाएगा, ब्रैकेट बंद कर दीजिए, माइनस आ जाएगा, फिर Q two minus Q one हो जाएगा। उसके बाद जब हम इसके अपॉन करेंगे फिर नीचे जो लिखेंगे सेम एज इट इज़ वैसा ही होगा जैसे हमने ऊपर लिखा था, Q three minus Q one हो जाएगा। उसके बाद जो यहाँ पर माइनस का साइन था वो प्लस में कन्वर्ट हो जाएगा, ऊपर माइनस होगा नीचे प्लस, बाकी हमको वैसे ही पूरा नीचे भी अपॉन में भी लिखना है। क्यू थ्री कितना था थर्टीन था, उसके बाद माइनस क्यू वन हो जाएगा ट्वेल्व, उसके बाद फिर माइनस लगाइए ब्रैकेट में ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व हो जाएगा क्योंकि क्यू टू और क्यू वन दोनों ही हमारा ट्वेल्व निकला था। इसी तरह हम नीचे भी नोट कर लेंगे, थर्टीन माइनस ट्वेल्व हो जाएगा, प्लस का साइन आएगा, फिर ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व हो जाएगा। उसके बाद इज इक्वल टू आगे हम सॉल्व करेंगे इसे तो वन आएगा, उसके बाद ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व हो जाएगा जीरो, अपॉन में थर्टीन माइनस ट्वेल्व वन हो जाएगा, प्लस ट्वेल्व माइनस ट्वेल्व हो जाएगा जीरो, उसके बाद वन माइनस जीरो लेस करेंगे तो वन ही आ जाएगा
और वन प्लस ज़ीरो भी वन ही आएगा, तो वन अपॉन वन हो जाएगा, डिवाइड करिएगा तो वन ही आएगा। उससे पहले जो आपने मेथड से सॉल्व किया था तब भी हमारा वन आया था।
और इस मेथड से वन ही आएगा। तो दोनों फार्मूलाज एक साथ देख लीजिए, जिससे कि जो भी आपको इजी लगे उससे आप इसको सॉल्व कर सकते हैं, जिसको भी आप आसानी से लर्न कर सकें। इसके अलावा मीडियन से भी निकाला जाता है, तो नेक्स्ट वीडियो जो आएगी तो मीडियन से हम कैसे से निकालते हैं उस पर होगी। ये वीडियो अगर अच्छी लगी है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। कोई क्वेश्चन हो तो मुझे कमेंट कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को फ्रेंड्स के साथ शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.